आज के फैक्ट बीडियो चेहरे की उपर होने वाला है क्योंकि आज मैं चेहरे के बारे में कुछ एसे रहसमई चीज़े बताने वाला हूँ तो जीसे सुनकर आप बोलेंगे क्या बात हैं तो चलिए जानते हैं चेहरे के बारे में कि इंसान इस चीर से सुन्दर और आकरसक दिखता है तो अगर आप अपने चेहरे पे गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपका चेहरा असल में कितना सुन्दर है अगर आपको एकीन नहीं है तो एक बार आप आईने के सामने जाकर अपना चेहरे को खुद से देखिए और गौर से देखिए फिर आपको पता चल जाएगा कि आपका चेहरा वास्तों में कितना सुन्दर है और एक बात इंसान का चेहरा सुन्दर होने का सबसे अहम भूमिका उसकी आँखों का होती है मतलब जो आँखे, जिस बैक्ती या मतलब कोई भी इस्तरी हो या पुरू मतलब उस बैक्ती का जो आँखे होती है, बड़ी-बड़ी होती है, हिरन जैसी होती है तो वास्तों में वो चेहरा सुन्दर है तो सबसे पहले हमारे चेहरे का अकरसक, मतलब सुन्दरता जो है उसका वज़ा जानते हैं तो हमारे चेहरे का सुन्दर दिखने का सबसे बड़ी वज़ा हमारे भववे हैं यानि जो हमारे आखों के उपर रहता है जीसे हम भववे या आई बरो कहते हैं तो चलिए एक example लेते हैं माल लिजे कोई दो बेक्टी हैं और उनके face पर अलग अलग भावे हैं मतलब उनका आई बरो जो है अलग अलग type का है और पहला बेक्टी का जो आई बरो है वो थोड़ा पतला और महीन है और उसके अपेक्षा दुसरे बेक्षा जो आई बरो है वो घाना है और लंबा है तो घाना और लंबे आई बरो वाले बेक्षा ज्यादा हैंटसम और आकरसक दिखेगा ये तो फेस के उपर पहला फैक्ट होगे आप दुसरा फैक्ट ये है कि इंसानों में अलग-अलग टाइप का चेहरा होता है तो अगर आपका चेहरा oily है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा more handsome दिखोगे मतलब आपका चेहरा oily होता है तो आपको pimple तो आने का chance रहता है लेकिन आपा smart भी दिखते हैं हाई ना कमाल की बात है अब fact वाली बात यह है कि अगर आपके आधे चेहरे पे दाड़ी है मतलब आधे चेहरे पे दाड़ी होगी हुई है तो इसके दो फायदा है पारला फायदा कि आप more handsome दिखेंगे और दुसरा फायदा कि आपके चेहरे पे pimple का समस्या नहीं आएगी चेहरे के बारे में एक और fact है अगर कोई बेक्ती का चेहरा कितना भी सुन्दर क्यों नहीं हो अगर उस चेहरे पे pimple का समस्या आ जाती है तो वो चेहरा बेकार लगेगा अगर आपको एक किन नहीं है तो आप दुसरे बेक्ती का चेहरा देख सकते हैं और एक fact चेहरे सुन्दर तभी दिखता है जब हमारी नाक थोड़ी पतली और छोटी होती है तो friends बेगानिकों के अनुसार हमारा चेहरा जो है वो रास्माई किताब है मतलब हमारे चेहरा में उसका मुख्य द्वार उसकी आखे हैं और हमारा चेहरा नेक तथ्यों से भरा हुआ है तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक किजिए और कुमाइंड करके बताए ये वीडियो कैसी है और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब किजिए और बेल आइकन भी प्रेस किजिए धन्यबाद